प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
तीन जून शुक्रवार। पहला पाठ, प्रेरित चरित, अध्याय 25, पद संख्याएँ 13 से 21 तक। राजा अग्रिप्पा और बेरनिस कैसरिया पहुँचे और फेलिक्स का अभिवादन करने आए। वे वहाँ कई दिन रहे और इस बीच फेस्तुस ने पौलुस का मामला राजा के सामने प्रस्तुत करते हुए कहा, फेलिक्स यहाँ एक व्यक्ति को बंदी गृह में छोड़ गया है। जब मैं यरूशलेम में था तो महायाजकों तथा नेताओं ने उस पर अभियोग लगाया और निवेदन किया कि उसे दंड आज्ञा दी जाए। मैंने उत्तर दिया, जब तक अभियुक्त को अभियोगियों के आमने-सामने न खड़ा किया जाए और उसे अभियोग के विषय में सफाई देने का अवसर न मिले, तब तक किसी को प्रसन्न करने के लिए अभियुक्त को उसके हवाले कर देना यह रोमियों की प्रथा नहीं है। इसलिए वे यहाँ आए और मैंने दूसरे ही दिन अदालत में बैठकर उस व्यक्ति को बुला भेजा। किंतु जिन अपराधों का मुझे अनुमान था, उनके विषय में उन्होंने उस पर कोई अभियोग नहीं लगाया। उन्हें केवल अपने धर्म से संबंधित कुछ बातों में उससे मतभेद था और यीशु नामक एक व्यक्ति के विषय में जो मर चुका था, किंतु पौलुस उनके जीवित होने का दावा करता है।
मैं यह वाद विवाद सुनकर असमंजस में पड़ गया। इसलिए मैंने पौलुस से पूछा कि क्या तुम यरूशलेम जाने को तैयार हो, जिससे वहाँ इन बातों के विषय में तुम्हारा न्याय किया जाए। किंतु पौलुस ने आवेदन किया कि सम्राट का फैसला हो जाने तक उसे बंदी गृह में रहने दिया जाए। इसलिए मैंने आदेश दिया कि जब तक मैं उसे कैसर के पास ना भेजूं, तब तक वह बंदी गृह में रहे। यह प्रभु की वाणी है।
संत योहन के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 21 वाक्य 15 से 19 तक। जलपान के बाद ईसा ने सीमोन पेतरुस से कहा, सीमोन योहन के पुत्र, क्या इनकी अपेक्षा तुम मुझे अधिक प्यार करते हो? उसने उन्हें उत्तर दिया, जी हाँ प्रभु, आप जानते हैं कि मैं आपको प्यार करता हूँ। उन्होंने पेतरुस से कहा, मेरे मेमनों को चराओ। ईसा ने दूसरी बार उससे कहा, सीमोन योहन के पुत्र, क्या तुम मुझे प्यार करते हो? उसने उत्तर दिया, जी हाँ प्रभु, आप जानते हैं कि मैं आपको प्यार करता हूँ। उन्होंने पेतरुस से कहा, मेरी भेड़ों को चराओ। ईसा ने तीसरी बार उससे कहा, सीमोन योहन के पुत्र, क्या तुम मुझे प्यार करते हो? पेतरुस को इससे दुख हुआ कि उन्होंने तीसरी बार उससे यह पूछा, क्या तुम मुझे प्यार करते हो? और उसने ईसा से कहा, प्रभु, आपको तो सब कुछ मालूम है, आप जानते हैं कि मैं आपको प्यार करता हूँ। ईसा ने उससे कहा, मेरी भेड़ों को चराओ। मैं तुमसे ये कहता हूँ, जवानी में तुम स्वयं अपनी कमर कसकर जहाँ चाहते थे वहाँ घूमते फिरते थे, लेकिन बुढ़ापे में तुम अपने हाथ फैलाओगे और दूसरा व्यक्ति तुम्हारी कमर कसकर तुम्हें वहाँ ले जाएगा जहाँ तुम जाना नहीं चाहते। इन शब्दों से ईसा ने संकेत किया कि किस प्रकार की मृत्यु से पेतरुस द्वारा ईश्वर की महिमा का विस्तार होगा। ईसा ने अंत में पेतरुस से कहा, मेरा अनुसरण करो। ये प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, प्रेरित चरित्र के अध्याय 4 उसके वाक्य 20 में पेतरुस कहते हैं, हमने जो सुना है और देखा है उसके विषय में ना कहना हमारे लिए असंभव है।
हमने जो सुना है और देखा है उसके विषय में ना बोलना हमारे लिए असंभव है। वास्तव में संत पौलुस के जीवन में ये बात प्रमाणित होती है। जब से प्रभु यीशु ने पौलुस को अपने अधिकार में लिया, उस समय से पौलुस प्रभु यीशु के सुसमाचार को लेकर एक पागल की तरह चारों ओर घूमता फिरता है। सुसमाचार सुनाने में पूरी तरह से अपने जीवन को अर्पित करता है। उसके जीवन का एकमात्र मकसद सुसमाचार सुनाना था और अंत में पवित्र आत्मा के इशारे के अनुसार, प्रेरणा के अनुसार वह यरूशलेम पहुँच जाते हैं। जब यरूशलेम पहुँच जाते हैं तो यह यरूशलेम के यहूदियों ने पौलुस को पकड़ लिया और उन्होंने उस समय के कैसरिया के राज्यपाल फेलिक्स के सामने पेश किया और पौलुस को पेश करके यहूदी नेताओं ने कहा कि इसको प्राणदंड दिया जाए। लेकिन राज्यपाल ने देखा कि पौलुस के अंदर कोई ऐसा दोष नहीं है जिसके कारण उसको प्राणदंड दिया जाए। रोम के नियम के अनुसार कोई ऐसा दोष नहीं पाया गया जिसके कारण उसको प्राणदंड दिया जाए। लेकिन यहूदियों को खुश करने के लिए उसने पौलुस को पकड़कर बंदीगृह में डलवा दिया। और उसके बाद फेलिक्स के बाद अगला गवर्नर आया, अगला राज्यपाल हुआ फेस्तुस। फेस्तुस ने पौलुस के बारे में सुना। अब एक बार राजा अग्रिपा, आज के वचन में आपने सुना, राजा अग्रिपा फेस्तुस से मिलने के लिए आते हैं और फेस्तुस पौलुस की बात उनके सामने रखते हैं। कहते हैं कि एक ऐसा व्यक्ति है जो धर्म की कुछ बातों में यहूदी धर्म गुरुओं से विवाद करता है, लेकिन कोई ऐसा दोष उसमें नहीं है कि मैं उसको प्राणदंड की सजा सुनाऊं। इस पूरे प्रकरण में एक बहुत सुंदर बात हमें देखने को मिलती है। पौलुस को देखिए, पौलुस का साहस देखिए, प्रभु के प्रति पौलुस के समर्पण को देखिए। वो जहाँ कहीं भी जाते थे वहाँ पर उसको बंदीगृह में डाल दिया जाता था, लोग पत्थरों से मारते थे, लेकिन प्रभु के प्रति जो समर्पण था पौलुस का वो मिटता नहीं है, कम नहीं होता है। उसके जीवन के एकमात्र मकसद सुसमाचार था। गलातियों के पत्र के अध्याय दो उसके वाक्य बीस के अंतिम भाग में हम पढ़ते हैं, पौलुस कहते हैं, मेरे शरीर में अस्तित्व का एकमात्र कारण है ईश्वर के पुत्र पर विश्वास, जिसने मुझसे प्यार किया और मेरे लिए अपने आप को अर्पित किया। ये उसने अपने जीवन के द्वारा प्रकट किया। पौलुस का साहस, प्रभु के प्रति समर्पण, प्रभु के लिए सुसमाचार के लिए दुख सहने के लिए जो, जो उसके अंदर उदारता है, ये सब हमारे लिए भी एक सुंदर उदाहरण है। हमारे जीवन में जब हमें विश्वास के कारण, प्रभु के कारण छोटी-छोटी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, तो हम कितना अपने विश्वास को छिपाने के लिए कोशिश करते हैं। और आज के सुसमाचार में हमें एक बहुत ही गंभीर और मर्मस्पर्शी प्रसंग सुनने को मिला।
देखिए, प्रभु यीशु की मृत्यु के बाद शिष्य टूट गए थे, निराश हो गए थे, उदास हो गए थे। हम यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय 21 में पढ़ते हैं, पेतरुस जो शिष्यों का अगुआ था वो स्वयं टूट चुका था, उसकी आशाएँ टूट गई थीं। उसने अपने मित्रों से कहा कि मैं मछली पकड़ने जा रहा हूं, और अन्य लोग भी उसके साथ चले गए। यानी पेतरुस ने सोचा कि यीशु की कहानी अंत हो गई है, अब मैं अपने पुराने काम में वापस जाता हूं, क्योंकि वो पेशे से मछुआ था। पेतरुस ने कहा कि मैं मछली पकड़ने जा रहा हूं, और अन्य शिष्य भी उसके साथ चल दिए। और रात भर उन्होंने मछली पकड़ने का प्रयास किया, एक भी मछली नहीं पकड़ पाए। सुबह होने पर पुनर्जीवित यीशु वहां पे आते हैं, पूछते हैं बच्चों कुछ मिला? उन्होंने कहा कुछ नहीं मिला। प्रभु ने कहा दाहिनी ओर जाल बिछाओ, और ऐसा ही किया, ढेर सारी मछलियां फंस गई। यूहन्ना ने यीशु को पहचान लिया और पेतरुस से कहा कि यह प्रभु हैं। और पेतरुस नाव से कूद पड़ता है, कपड़ा पहनकर यीशु के करीब आ जाता है। बहुत सुंदर प्रसंग है। जब प्रभु यीशु पकड़े गए थे, सारे शिष्यों ने यीशु को छोड़ दिया था, सब भाग गए थे। प्रभु यीशु पकड़े गए थे, सारे शिष्य यीशु को छोड़कर भाग गए थे, लेकिन यीशु ने उनको नहीं छोड़ा। यीशु ने यह नहीं सोचा कि ये सब बेकार के हैं, किसी काम के नहीं हैं, मैं कुछ नए लोगों को ढूंढ निकालूंगा जिससे ईश्वर के राज की स्थापना का कार्य करेंगे वे। यीशु उन्हीं लोगों के पीछे जाते हैं। वे जहां थे वहां पर यीशु जाते हैं। यीशु की पुकार, यीशु की बुलाहट, यीशु का चुनना बेकार नहीं होता है। हालांकि उन्होंने यीशु को छोड़ दिया था, लेकिन यीशु ने उनको नहीं छोड़ा, और जहां वे थे वहां यीशु पहुंच जाते हैं। अभी शिष्य समुद्र में जाल बिछा रहे हैं और जाल को मरम्मत करने जा रहे हैं, यीशु वहां पहुंच जाते हैं। और आज के सुसमाचार में आपने देखा कि प्रभु यीशु ने उनके लिए नाश्ता बनाया मछलियों से। मछलियां भून कर प्रभु ने उनको खिलाया। खिलाने के बाद प्रभु ने सीमोन पेतरुस के सामने एक बहुत ही सशक्त सवाल रखा। देखिए, प्रभु यीशु ने सीमोन पेतरुस को शिष्यों का अगुवा बनाया था। जब उसने कहा कि आप मसीह हैं, आप जीवित ईश्वर के पुत्र हैं, तो प्रभु ने कहा तू चट्टान है और इस चट्टान पर कलीसिया का निर्माण होगा। और पेतरुस की इस अगुवाई को अन्य शिष्यों ने स्वीकार भी किया था, लेकिन पेतरुस ने यीशु के बारे में एक साधारण सी नारी के सामने तीन बार यह घोषित किया कि मैं शपथ खाकर कहता हूं कि मैं उसे नहीं जानता हूं।
आज यीशु उसी पेतरुस के सामने तीन बार एक सवाल रखते हैं। वो सवाल क्या है? शिमोन यूहन्ना के पुत्र, एक व्यक्तिगत सवाल है, क्या तुम इनकी अपेक्षा मुझे अधिक प्यार करते हो? एक बहुत जबरदस्त सवाल है। शिमोन यूहन्ना के पुत्र, क्या तुम इन सब की अपेक्षा मुझे ज्यादा प्यार करते हो? इसका अलग-अलग अर्थ हो सकता है। एक अर्थ यह है, पेतरुस ये बताओ कि तुम्हारा मेरे प्रति प्रेम इन लोगों के मेरे प्रति प्रेम से बढ़कर है तो तुम मेरे मेमने को चरा सकते हो। पेतरुस को अगुवों का या कलीसिया का नेता बनाने से पहले, अगुआ बनाने से पहले प्रभु यीशु ने यह सवाल किया, क्या तुम मुझे इन सबसे ज्यादा प्यार करते हो? उसका दूसरा अर्थ हो सकता है, क्या तुम इन सबसे ज्यादा मुझे प्यार करते हो? तुम अपने माँ-बाप से ज्यादा मुझे प्यार करते हो? तुम अपने पेशे से ज्यादा मुझे प्यार करते हो? तुम अपने प्राण से ज्यादा मुझे प्यार करते हो? एक बहुत जबरदस्त सवाल है। और पेतरुस ने तीनों बार जवाब दिया, प्रभु आप जानते हैं कि मैं आपको प्यार करता हूं। हर विश्वासी से भी प्रभु यही सवाल करते हैं, बताओ तुम इतने दिन से मेरे साथ रहे, क्या तुम मुझे इन सबसे ज्यादा प्यार करते हो? तो तुम मेरे योग्य हो। अगर तुम अन्य लोगों से ज्यादा मुझे प्यार करते हो, अन्य चीजों से ज्यादा मुझे प्यार करते हो, तो मेरे शिष्य होने लायक हो। प्रभु ने पेतरुस को एक जिम्मेदारी सौंपी, मेरे मेमनों को चराओ, मेरी भेड़ों को खिलाओ, अगुआ बनो। प्रभु हम में से हर एक में भी यही ढूंढते हैं, ईश्वर के प्रति प्रेम, यीशु के प्रति प्रेम। जिस माँ बाप में ईश्वर के प्रति, यीशु के प्रति ज्यादा प्रेम होता है, वो अच्छे माँ बाप होते हैं। जिस पति में यीशु के प्रति, ईश्वर के प्रति ज्यादा प्रेम है, वो अच्छा पति होता है। जिस कलीसिया के अगुआ में यीशु के प्रति प्रेम ज्यादा होता है, ईश्वर के प्रति प्रेम ज्यादा होता है, वो अच्छा अगुआ होता है। यीशु हम में भी यही ढूंढते हैं, क्या तुम मुझे इन सबसे ज्यादा प्यार करते हो? और प्रभु यीशु ने पेतरुस को एक जिम्मेदारी सौंपी। आगे पेतरुस से प्रभु कहते हैं, तुम जवानी में स्वयं अपनी कमर कसकर जहां चाहते थे वहां घूमते फिरते थे, लेकिन बुढ़ापे में तुम अपने हाथ फैलाओगे और दूसरा व्यक्ति तुम्हारी कमर कस कसकर तुम्हें वहां ले जाएगा जहां तुम जाना नहीं चाहते थे।
ये जवानी और बुढ़ापे का अर्थ क्या है? हम जानते हैं कि पेतरुस बूढ़ा होकर नहीं मरा था। जवानी और बुढ़ापे का अर्थ क्या है? जब तुम जवान थे यानी तुम मनमानी जीवन जी रहे थे। बुढ़ापा का मतलब क्या है? जब तुम आध्यात्मिक प्रौढ़ता में आए, जब तुम अध्यात्म में पक गए, उम्र से कोई मतलब नहीं है। जब तुम अध्यात्म में बढ़े, जब तुम अपने में थे उस समय तुम मनमानी जीवन जीते थे, लेकिन जब तुम अध्यात्म में बढ़ोगे तो तुम प्रभु की इच्छा के अनुसार जीना सीखोगे। पहले तुम अपनी इच्छा के अनुसार जीवन जीते थे, लेकिन जब तुम अध्यात्म में बढ़ोगे, आध्यात्मिक रूप से बढ़ोगे, तो तुम अपनी इच्छा के अनुसार नहीं बल्कि प्रभु की इच्छा के अनुसार जीवन जियोगे। दूसरा कोई तुझे ले जाएगा। और वही हुआ। पेतरुस जब यीशु पकड़े गए थे तो पेतरुस ने शपथ खाकर कहा कि मैं उसको नहीं जानता हूं, और यीशु से भाग गया, क्रूस से भाग गया। वो कलवारी पहाड़ जाना नहीं चाहता था, लेकिन वही पेतरुस अध्यात्म में बढ़ने के बाद, पवित्र आत्मा से भरने के बाद यीशु की तरफ मरने के लिए तैयार हो जाता है। यीशु की तरफ मरने के लिए तैयार हो जाता है। प्रभु यीशु ने पेतरुस से कहा, मेरा अनुसरण करो, और पेतरुस ने वास्तव में यीशु का अनुसरण किया, यीशु के पीछे चल दिया, यीशु के मार्ग पर चला और वो शहीद बन गया। आज का सुसमाचार बहुत ही हृदय स्पर्शी है। इस पर मनन चिंतन कीजिए। प्रभु से प्रार्थना कीजिए कि प्रभु मुझे भी आपको प्यार करना सिखा। जीवन में विभिन्न आवश्यकताओं के लिए मैं तेरे, तेरे पास आता हूं। बच्चा चाहिए, पैसा चाहिए, नौकरी चाहिए, मैं तेरे पास आता हूं, लेकिन मुझे तुझे प्यार करना सिखा, सबसे ज्यादा प्यार करना सिखा, तेरा अनुसरण करना सिखा। आइए हम प्रार्थना करें। प्रभु यीशु धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर दिन के लिए, तेरे पवित्र वचनों के लिए धन्यवाद देते हैं। आज के पहले पाठ में हमने पौलुस के साहस के बारे में सुना, पौलुस के धैर्य के बारे में सुना, तेरे प्रति समर्पण के बारे में सुना। आज के सुसमाचार में तूने एक सवाल हमारे सामने रखा, क्या तुम इन सबसे अधिक मुझे प्यार करते हो? यीशु वास्तव में तुझे प्यार करना हमें सिखा। तूने हमारे लिए अपने आप को पूरी तरह से अर्पित किया, तूने पूरी तरह से बेशक हमारे लिए अपने आप को अर्पित किया, हमें भी अपने आप को अर्पित करने के लिए कृपा दीजिए। जीवन का रहस्य हमें समझाइए, जीवन का मकसद हमें समझाइए। ये प्रभु यीशु, इन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बहनों को आशीर्वाद देना। आज का संपूर्ण दिन उनके लिए कृपा का दिन हो, अनुग्रह का दिन हो। उन्हें सुरक्षा दीजिए यीशु। अंधकार की शक्ति और दुष्ट आत्माओं से बचाए रखिए, हर तरह के रोग से और विपत्ति से बचाए रखिए। तेरे इन पवित्र वचनों की योग्यता से उन्हें सुरक्षा प्रदान कर। हमारी इस प्रार्थना को स्वीकार कर। आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।